एक खास सेंटर से पांच लड़के टॉप किए हैं। ये क्या दर्शाता है? ये सब कुछ लेन देन का ही मामला है, पूरा धंधा पचीसी इसमें हो रहा है कि चार घंटा पहले क्वेश्चन मिल गया था, सबको क्वेश्चन रटाया गया था और इसके बाद फिर उस दिन जो प्रश्न पत्र को जलाया गया था, जो इस परीक्षा की पवित्रता को नष्ट करने वाले होंगे, ऐसे लोगों के खिलाफ तो सचमुच कठोरतम कार्रवाई होनी ही चाहिए। अब तो कई राज्य सरकारों ने, केंद्र सरकार भी इसके लिए बहुत कठोर कानून बनाने जा रही है।
नमस्कार, Sach Talks देख रहे हैं आप और मेरा नाम है उत्तम कुमार। देखिए, NEET पेपर लीक मामले में जो है रोज नए नए खुलासे हो रहे हैं। पक्ष विपक्ष जो है एक दूसरे पर लगातार जो आरोप हैं वो लगा रहे हैं। ऐसे में बातचीत करने के लिए हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार अनु-, अरुण पांडे सर हैं, इनसे बातचीत करेंगे। क्या कुछ कहिएगा सर, जिस तरह से रोज नए नए खुलासे हो रहे हैं, पक्ष विपक्ष जो है एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं?
देखिए, नीट में भले ही चौबीस लाख परीक्षार्थी शरीक हुए हैं पूरे देश भर में, और Bihar में जो बातें सामने आई है उससे नीट की परीक्षा रद्द करने के सिवा कोई चारा नहीं रहेगा। Bihar में पेपर लीक हुआ, पूरा सॉल्वर गैंग जो परीक्षार्थी चालीस चालीस लाख रुपया दे करके प्रश्न पत्र परीक्षा के चार घंटा पहले आउट हुआ, सारी बात जो पुलिस की जांच में आर्थिक अपराध इकाई ने जो जांच की है उसमें इसका खुलासा हो गया है। अब केंद्र सरकार के लिए नीट परीक्षा में तो आपको मालूम है कि सुप्रीम कोर्ट में मामला विचाराधीन है और आठ तारीख को इस मामले में याचिका, तो कई याचिकाएं दायर की गई हैं पूरे देश भर से। उसमें कई मांग है। उसमें एक मुख्य मांग ये है कि नीट की परीक्षा रद्द की जाए, इसके बाद CBI जांच हो। उस समय तो आपको याद होगा कि ग्रेस मार्किंग करके जो लड़कों को पास कराया गया उसमें, और पंद्रह सौ तेईस लड़कों का परीक्षा फल हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने रद्द करने को नहीं कहा था कि दूसरी परीक्षा लीजिए, लेकिन सरकार ने कोर्ट को सबमिशन दिया कि नहीं, हम दूसरी परीक्षा भी लेंगे उन लोगों के लिए। कुल मिला जुला कर ये सचमुच आप जान लीजिए कि नीट की परीक्षा में जो आज नहीं धांधली, और फिर अभी सरकार को आपको याद होगा कि इस परीक्षा के संचालन की कई परीक्षाओं के संचालन के लिए एनएटी बना था, लेकिन एनएटी का कामकाज पिछले कई परीक्षाओं में उसकी भूमिका, उसका रोल, ये बारह सदस्यीय बोर्ड है वो। तो अब तो इंतज़ार है कोर्ट से। कोर्ट ने काउंसलिंग नहीं रोका, छः जुलाई से काउंसलिंग भी शुरू होनी है, मतलब जो नीट की परीक्षा का रिजल्ट आया है तो उसमें काउंसलिंग होनी है। देखिए, ये पूरा इसमें गहन समीक्षा होगी ना, तो आप जान लीजिए कि इसमें बीस हज़ार करोड़ से अधिक का ये जो कारोबार है कोचिंग का, और हर परीक्षा के बाद जिस ढंग से आप देखते हैं कि डिफरेंट कोचिंग संस्थान अपने खासकर विद्यार्थियों के उस परीक्षा में टॉप करने को लेकर, रैंकिंग को लेकर मार्केटिंग करता है, ब्रांडिंग करता है, तो इस सब के पीछे का खेल खुलासा भी CBI जांच होगी। तो इस बार कुछ ये उम्मीद की जा सकती है कि ये मामला की गहराई में जाने। सरकार के बाद भी कोई अब आठ तारीख के को हमें लगता है कि सरकार खुद भी कहेगी। इसलिए कल ही आपने देखा कि Bihar के डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने साफ कह दिया कि तो नीट की परीक्षा में पेपर लीक हुआ है तो अब सब कुछ सामने आ गया है।
हम्म, हम्म, हम्म।
और शुरू में ही केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने जो उनका पहला बयान या एक तरह से कवर करने की उन्होंने कोशिश की कि न कल परीक्षा में कहीं कुछ लीक नहीं हुआ है, बाद में फिर उनको भी बैक फुट पर आना पड़ा। अब तो एनएटी के जिम्मेवार अधिकारी हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई करने की भी बात हो रही है।
सर, लेकिन सर लगा
आप पूरे देश में इसका विरोध हो रहा है। बताइए ना कि जो गुजरात में खास सेंटर में उसमें है कि कहीं परीक्षार्थियों की सुविधा के लिए जहाँ का रहने वाला है उसे अधिकतम डेढ़ सौ किलोमीटर की दूरी तक का सेंटर दिया जाता है।
हम्म, हम्म,
अभी हज़ार किलोमीटर दूर आ, सेंटर था वहाँ गोधरा में, और एक ख़ास स्कूल में वहाँ सेंटर पड़ा और उस एक ख़ास सेंटर से पांच लड़के टॉप किए हैं। ये क्या दर्शाता है? ये सब कुछ लेन देन का ही मामला है, पूरा धंधा पचीसी इसमें हो रहा है। इसलिए मुझे लगता है कि और Bihar में तो अभी इसको लेकर सियासी राजनीति हो गई है। देखिए, कुल मिला जुला परीक्षा में धांधली हुई, परीक्षा में पेपर लीक कराने वाला जो गैंग है, जो सॉल्वर गैंग है, जो इसमें Bihar में भी जो बातें आपने देखा कि हाँ उसी को लेकर अब सियासी राजनीति हो गई है।
हम्म,
और वहाँ खास करके Tejashwi yadav के पीए हैं प्रीतम यादव, अब उनके हस्ताक्षर से वहाँ एनएच का गेस्ट हाउस है, वहाँ वहाँ ठहराया गया था, वहीं सबको आंसर करा।
हम्म,
क्या क्या तरह की बातें आई है आपने देखा है। उसके चलते आरोप प्रत्यारोप एक अलग सियासी राजनीति हो रही है।
हम्म,
लेकिन मूल में क्या है? मूल में है कि जो नीट परीक्षा में धांधली करने वाले लोग हैं, धंधा करने वाले लोग हैं, जो इस परीक्षा की पवित्रता को नष्ट करने वाले लोग हैं, ऐसे लोगों के खिलाफ तो सचमुच कठोरतम कार्रवाई होनी ही चाहिए। अब तो कई राज्य सरकारों ने, केंद्र सरकार भी इसके लिए बहुत कठोर कानून बनाने जा रही है। और उसमें संसद से भी ये बात हुई कि वहाँ इस तरह के केस में आजीवन कारावास की सज़ा हो, एक करोड़ से दस, एक करोड़ से दस करोड़ तक जुर्माना की बात हो। यूपी गवर्नमेंट ने तो इस तरह के जो आरोपी हों उनका घर ध्वस्त करने का बुलडोजर चलाने तक का कानून बनाने की बात की है।
हम्म, हम्म। परीक्षा रद्द होनी चाहिए।
हाँ बिल्कुल, मैं भी अब इस, इसमें कोई वट है ही नहीं। परीक्षा में जिस ढंग की धांधली हुई, बोर्ड के स्तर पर भी धांधली हुई है ड्रेसिंग में। और फिर यहाँ तो परीक्षा जिस दिन परीक्षा हुई थी आप याद करेंगे छः मई या चार मई को परीक्षा थी और राजीव नगर के जिस केंद्र पर उस दिन परीक्षा में चार सब कुछ बातें सामने आ गई कि चार घंटा पहले क्वेश्चन मिल गया था, सबको क्वेश्चन रटाया गया था और इसके बाद फिर उस दिन जो प्रश्न पत्र को जलाया गया था, ये सब तरह की बातें उस दिन अखबार में। लेकिन अब वो ये उम्मीद नहीं थी कि इस तरह का ये व्यापक स्तर पर, राष्ट्रीय स्तर पर तो पूरे देश में इसको लेकर आंदोलन हो रहा है। अभी एक सियासी राजनीति का भी मुद्दा हो गया है, कांग्रेस इसको लेकर सरकार पर घेर रही है, यूपी गवर्नमेंट अलग निशाने पर, वहाँ तो कई सारी अधिसंख्य परीक्षाओं का पेपर लीक होता रहा है। तो निश्चित रूप से ये कोई विद्यार्थी बड़ी कड़ी मेहनत करके ऐसी परीक्षाओं की तैयारी करता है और उसको बड़ा घोर निराशा होती है, उसके भविष्य के साथ खिलवाड़ होता है। इसलिए सरकार को भी इसमें कोई, चाहे वो किसी दल से जुड़ा हो, पक्ष हो विपक्ष हो, चाहे Bihar का हो या कहीं का हो, उसमें कोई ये नहीं है। आप देखिए उसमें कई भाजपा नेता, भाजपा से जुड़े नेताओं का, जदयू के Bihar में ही जदयू से जुड़े नेता का, सबका नाम आ रहा है। अब तो कुल मिला जुला कर अब ये मैं मानता हूँ कि नीट की परीक्षा निश्चित रूप से जिस ढंग से सरकार ने यूजीसी नेट की परीक्षा अठारह को परीक्षा हुई और संशय के आधार पर दूसरे दिन रद्द कर दिया गया, और इस परीक्षा में तो साक्ष्य मिल गए हैं, इसे कोई सिवा नहीं है। वो तो सुप्रीम कोर्ट में मामला विचाराधीन है और आठ तारीख को सुनवाई की तिथि जो हो गई है ना, इसके कारण सरकार भी, केंद्र सरकार भी अब वो सुप्रीम कोर्ट के या तो फैसले का इंतजार कर रही है और सुप्रीम कोर्ट में आठ को जब सुनवाई होगी केंद्र सरकार खुद ही कहेगी कि भाई हम Bihar से तो हमको आर्थिक अपराध इकाई से वहाँ पुलिस की रिपोर्ट मिली है, लीक हुई है, तो हम परीक्षा फिर रद्द करते हैं। मुझे लगता है कि आठ तारीख को ये तस्वीर सब, लेकिन अब कोई उपाय नहीं है दूसरा। और जो बातें तथ्य सामने आई हैं, परीक्षा रद्द होनी चाहिए, मेरी भी राय है।
ये तो हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार सर थे, इन्होंने कई सारी बातों पर इन्होंने नीट परीक्षा पेपर लीक मामले पर बातचीत की है और साथ ही कहा है कि इसकी CBI जांच होनी चाहिए ताकि जो दोषी हैं उन पर कार्रवाई हो और परीक्षा रद्द हो। बने रहे आप हमारे साथ। धन्यवाद।